तो अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पर और नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे dashboard मेकिंग। जी हाँ, अब हम लोग dashboard बनाएंगे और आप देखिए ये है dashboard जो फाइनली आपको बनाना है। और उसके बाद आप लोगों को यहां पर पेज टू पर भी इंफॉर्मेशन दी हुई है जो आप लोगों को इस तरह से फिल आउट करनी है। लेकिन इसे बनाने के लिए कुछ इंसाइट्स हैं जो आप लोगों को अपने डेटा के अंदर क्रिएट करने होंगे और वो इंसाइट्स कौन से हैं, कैसे हैं, कहां से निकलेंगे, चलिए पहले सारी बातें कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं हमने लास्ट वीडियो में कहां तक काम कर लिया था। तो ये था हमारा वीडियो वाला dashboard जो हम लोग बना रहे थे और उसके अंदर अब ये सारी पिक्चर्स हम डालने वाले हैं अपने dashboards को बनाते हुए। और इंफॉर्मेशन एक बार चेक करा देता हूं मैं आप लोगों को। यहां तक हमने इंफॉर्मेशन कंप्लीट कर ली थी। अब हमें यहां पर इस इंफॉर्मेशंस को देखते हुए अपने dashboards को बनाना है। तो चलिए एक एक करके इंफॉर्मेशंस को देखते हैं और बनाते चले जाते हैं। और कैसे बनाएंगे, बहुत सिंपल टेक्निक है। आप लोगों को सिंपली इसको फॉलो करें या आप मेरे उस dashboard को फॉलो करें जो मैंने बना रखा है। तो मैं फिलहाल उस dashboard को फॉलो कर रहा हूं और उसके अकॉर्डिंग यहां पर चीजें बना देता हूं और ये सारे पॉइंट्स कवर अप हो जाएंगे उसके अंदर। चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए यहां पर इस dashboard को बनाने के लिए जो सारे इनसाइट्स मैंने इसके अंदर दिए हैं, ये ग्यारह से लेकर सत्रह पॉइंट तक, ये सारे के सारे पॉइंट्स इस dashboard के अंदर कवर अप हो रखे हैं और इसमें ये दो पेज बनाए गए हैं, इन सभी के अंदर ये सारी इंफॉर्मेशन है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को एक बैकग्राउंड चाहिए और वो बैकग्राउंड मैंने आप लोगों को दे रखा है। चलिए उस बैकग्राउंड को सबसे पहले ले लेते हैं और ये है हमारा वो dashboard जिसे हमने बनाना शुरू किया था और इसके अंदर कुछ डेटाज हमने कनेक्ट भी कर दिए थे। मॉडल व्यू से हमने लास्ट कनेक्टिविटी की थी और उसके बाद अब हमें रिपोर्ट व्यू पे आकर हमें क्या करना है, dashboard फाइनलाइज करना है। तो चलिए अब सबसे पहला काम आप लोगों को करना होगा, बैकग्राउंड लेना होगा। तो बैकग्राउंड कैसे लेंगे, सिंपली यहां पर जाएंगे फॉर्मेट योर रिपोर्ट पेज और यहां पर कैनवास बैकग्राउंड पे क्लिक करें और सबसे पहले आपको बैकग्राउंड लेना है। तो बैकग्राउंड लेने के लिए आप लोगों को यहां पे करना है ब्राउज, क्योंकि आप कलर वाला बैकग्राउंड तो लगा ही सकते हैं लेकिन अच्छा बैकग्राउंड वो होता है जो आप लोग गूगल से डाउनलोड कर लें। तो भैया गूगल से अगर आपने कोई बैकग्राउंड डाउनलोड किया है तो आप इस पे क्लिक करें और ये बैकग्राउंड आप लोगों को इस फोल्डर के अंदर मिल जाएगा जो कि मैंने आपको प्रोवाइड कर रखा है। चलिए देखते हैं, ये रहा वो बैकग्राउंड जो मैं आपको बता रहा हूं। तो इस बैकग्राउंड को हमने ले लिया है, ओपन किया और अब देखिए ये जो बैकग्राउंड है आपके पास आ चुका है, लेकिन ये बैकग्राउंड अभी शो नहीं हो रहा। तो अब ये शो कैसे होगा, तो इसे शो करने के लिए आपको इसकी ट्रांसपेरेंसी को जीरो कर देना है। जैसे ही आप ट्रांसपेरेंसी को जीरो करेंगे ये बैकग्राउंड दिखना शुरू हो जाएगा, लेकिन अभी ये पूरे पेज पर फिट नहीं हुआ है तो आपको यहां पर नॉर्मल से हटाकर इसे फिट कर देना होगा। जैसे ही आप फिट करेंगे तो ये बैकग्राउंड आपके पेज पर फिट हो जाएगा।
ठीक है, इसी तरीके से आपको पेज टू भी सेटअप कर लेना है, बट पहले पेज वन बनाते हैं फिर पेज टू बना लेंगे। तो चलिए सबसे पहले आप लोगों ने बैकग्राउंड बना लिया है और अब बैकग्राउंड बनाने के बाद आप लोगों को यहां पर एक इमेज दिख रही है, क्योंकि ये शॉप है, एक स्टोर डेटा है, तो यहां स्टोर की एक इमेज लगा दे तो बहुत अच्छा लगेगा। चलिए तो एक इमेज हमारे पास उसके अंदर पड़ी हुई है, हमें उसे इंसर्ट करना है, तो यहां इंसर्ट वाले ऑप्शन पर जाएंगे और इमेज पर क्लिक कर देंगे और ये लीजिए वो इमेज हमारे पास है अवेलेबल। इसे हमने ओपन किया और देखिए यहां आ गई। अब दोस्तों यहां पर ये इमेज तो आ गई, लेकिन इमेज के पीछे जो आप देख रहे हैं इस इमेज का खुद का बैकग्राउंड है। ओके, रिमूव बीजी लिख दीजिए। रिमूव बीजी लिखते ही आप लोगों के पास रिमूव बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें अपनी इमेज को अपलोड कर दीजिए। तो इमेज को मैं यहाँ पे अपलोड कर रहा हूं। इमेज अपलोड करने के बाद जब आप इसके अंदर देखेंगे तो ये जो है आप लोगों की जो इमेज है उसके पीछे से जो बैकग्राउंड है रिमूव कर देगा। अब इस इमेज को आप डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड कर लिया, अब आप इसे लोड करिए। डाउनलोड से ये इमेज डालते हैं और अब देखिए बैकग्राउंड नहीं आ रहा है। बहुत ही सिंपल तरीके से आप लोगों को ये दिख रहा है। तो इस तरीके से आप इमेज को इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसके पीछे एक और शेप लगा सकते हैं जिससे ये थोड़ा सा लुक वाइज अच्छा लगे। तो मैं यहाँ पर एक आ, शेप लगा देता हूँ। इमेज का कलर चुनना होगा। अब आपको कलर नहीं मिल रहा है तो कलर यहाँ पे सर्च करिए, सिंपल कलर सर्च करिए। जैसे ही आप कलर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको ये कलर दिख जाएगा। आपको इस कलर में जाना है और यहाँ पे इसे व्हाइट कर देना है, बस सिंपल। और उसके बाद इसको उसके ऊपर रख दीजिए, बेस्ट चीज, ठीक है। अब वो इमेज इसके ऊपर नहीं आ रही है तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूँ। इसको लाने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर ऑप्शन आता है फॉर्मेट में जाइए और इसे कर दीजिए सेंड ब्रिंग फ्रंट, ठीक है। जैसे ही फ्रंट में करेंगे तो आप देखिए ये ऊपर आ जाएगा और वो जो है पीछे चला जाएगा, दैट्स इट, ऐसे। तो देखिए इस तरीके से आप इसे प्लेस कर सकते हैं। ओके, क्लियर है। तो पहला काम आपने कर लिया है। अब दूसरा काम आप देखिए क्या करना है आप लोगों को। यहां पर आपने इमेज तो लगा ली है, लेकिन अब इमेज के साथ में यहां पे लिखना है एक स्टोर डेटा नाम का ऑप्शन। ये कैसे लिखा आप लोगों ने, करेंगे सिंपली यहां पर टेक्स्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स पे जाइए और यहां पे इसके अंदर लिख दीजिए स्टोर डेटा। स्टोर डेटा लिखने के बाद आप लोग इसका साइज जो है अपने हिसाब से एडजस्ट कर दीजिए, जैसे भी आप इसका साइज एडजस्ट करना चाहते हैं। तो यहां पर इसका साइज मैंने 40 कर दिया है, ठीक है। 40 करने के बाद आप चाहे तो इसको बोल्ड कर सकते हैं, तो मैं यहां पर इसको बोल्ड कर देता हूं और इसको लाइन कर देता हूं सेंटर में, जिससे कि ये थोड़ा सा लुक वाइज अच्छा लगे। उसके बाद आप इसे उठाकर इसके ऊपर भी रख सकते हैं या इसका खुद का बैकग्राउंड भी आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप सेल्फ बैकग्राउंड मत लगाइए, आप इसका खुद का बैकग्राउंड ही यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए ये हो गया स्टोर डेटा। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। तो नेक्स्ट पॉइंट में आप लोगों को यहां पर लगाना है एक स्लाइसर। ये स्लाइसर कैसे लगता है, बहुत ही सिंपल तरीका है। इसे लगाने के लिए सिंपली आपको यहां पर कंट्री को यूज करना है। तो यहाँ पर स्लाइसर का ऑप्शन ये देखिए, ये दे रखा है स्लाइसर का ऑप्शन, इसे आप ले लीजिए। और यहाँ पर कंट्री चाहिए तो आप ऑर्डर वाले ऑप्शन पे चेक करिए, कहीं ना कहीं कंट्री का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ये देखिए कंट्री मैंने डाल दिया। जैसे ही मैंने कंट्री डाला तो यहाँ पर अभी ये जो है इस तरीके से दिख रहा है, लेकिन आपको इसे फॉर्मेट विजुअल पे जाकर इसकी सेटिंग चेंज करनी है और इसकी स्लाइसर सेटिंग चेंज करके इसे वर्टिकल लिस्ट से हटाकर ड्रॉप डाउन कर देना है। जैसे ही आप ड्रॉप डाउन कर देंगे तो ये भी आपका सेट हो जाएगा और आप इसे स्मॉल करके अपना जो है इस साइड फिट कर दीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने इसे भी फिट कर दिया। ओके, अब बात करते हैं तीसरी चीज की। तो तीसरी चीज है हमारे पास रीजन। तो रीजन को भी हम सेट कर देते हैं। कैसे सेट करेंगे, सिंपली इसको कॉपी कर लेते हैं, कॉपी पेस्ट, और अब इसमें हमें रीजन डालना है तो हम रीजन डाल देते हैं सिंपली। कैसे डालेंगे रीजन, तो यहाँ पे आते हैं वापस फॉर्मेट योर विजुअल पर, जहां पर मैंने कंट्री डाला था फील्ड के अंदर, उसे कट कर देते हैं और यहां पे डाल देते हैं रीजन। जैसे मैं रीजन डालूंगा तो इस तरीके से आ जाएगा और इसे भी साइड में जो है प्लेस कर दें आप इसका साइज, ठीक है। और उसके बाद अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट यहां पर आपको बनाना है ये, इसको बोलते हैं कार्ड्स। अब ये जो कार्ड्स है इसके अंदर इमेजेस भी लगी हुई हैं, तो ये कैसे लगेगा चलिए देखते हैं। बहुत ही सिंपल टेक्निक है। इसके लिए आपको जाना है सिंपली यहां पर न्यू वाला कार्ड एक ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आप लोगों को क्या-क्या दिखाना है, टोटल सेल्स दिखाना है, मैक्स प्रॉफिट दिखाना है, टोटल क्वांटिटी और ऑर्डर आईडी दिखाना है। तो चलिए सबसे पहले आपको टोटल सेल्स दिखाना है। तो टोटल सेल्स का सेक्शन यहां पे चेक करिए आपके पास अवेलेबल है या नहीं। तो सेल्स का सेक्शन आप लोगों के पास है तो सेल्स आ गई भाई, टोटल सेल्स आप लोगों ने लगा दी। उसके बाद आपको दूसरा सेक्शन यहां पे देना है मैक्सिमम प्रॉफिट। तो प्रॉफिट डाल दीजिए। जैसे ही आप प्रॉफिट डालेंगे तो उसमें प्रॉफिट तो आएगा लेकिन मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं आ रहा, सम ऑफ प्रॉफिट आ रहा है। अभी ठीक करते हैं इसको, इसको ठीक कैसे करेंगे वो भी दिखाऊंगा मैं आपको। टोटल क्वांटिटी चाहिए तो टोटल क्वांटिटी यहां पर आपको क्वांटिटी वाला सेक्शन ढूंढना होगा। तो क्वांटिटी वाला सेक्शन उसी के जस्ट नीचे है, क्वांटिटी वाला सेक्शन भी ले लिया। उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट सेक्शन ऑर्डर आईडी लेना है, तो ऑर्डर आईडी वाला सेक्शन भी आपको यहां पे मिल रहा है। लेकिन तो ऑर्डर आईडी वाला सेक्शन भी आपने ले लिया है, चारों ले लिए। अब चारों लेने के बाद दिख चारों नहीं रहे हैं तो आपको क्या करना है, सिंपली यहां पर जाना है इसके फॉर्मेट विजुअल पर और यहां पर लेआउट पे जाकर इसे 3 से 4 कर देना है। जैसे ही आप 4 करेंगे तो यहां पर आपको 4 कार्ड्स दिखेंगे। अब इनका साइज थोड़ा सा छोटा करिए ताकि, अ, जो कार्ड है वो प्रॉपर तरीके से शो हो, तो इसका साइज छोटा करना पड़ेगा आप लोगों को। कॉल आउट वैल्यू में जाइए और इसका साइज थोड़ा सा मिनिमाइज कर दीजिए ताकि आपकी वैल्यूज आपको शो होनी शुरू हो जाए और सही तरीके से शो। तो मैंने इसकी, इसका साइज थोड़ा छोटा कर दिया है और, अ, छोटा करने के बाद मेरे पास एक अवेलेबल, अ, इमेज का भी साइज आ चुका है। और उसके बाद अब इसको एडजस्ट करते हैं दोस्तों, वापस इस पर जाएंगे ऐड योर विजुअल पर और यहां पर सम ऑफ प्रॉफिट की जगह आपको चाहिए क्या था, मैक्सिमम प्रॉफिट चाहिए था। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर सम ऑफ प्रॉफिट के सामने एक बटन आ रहा है, इस पे आप क्लिक करेंगे और इसे क्या कर देंगे, मैक्सिमम प्रॉफिट कर देंगे। तो ये आ गया जी मैक्स ऑफ प्रॉफिट आप लोगों के पास। उसके बाद सम ऑफ क्वांटिटी की बात करें तो सम ऑफ क्वांटिटी आपका सही आ रहा है। उसके बाद बात करें ऑर्डर आईडी, तो, तो दोस्तों ऑर्डर आईडी आपको यहाँ पे गिवन है, आप ऑर्डर आईडी यहाँ से ले सकते हैं इस तरीके से। ये लीजिए, हमने ऑर्डर आईडी ले ली है और अब इसे हम क्या करने वाले हैं, काउंट करने वाले हैं। तो हम यहाँ लिख देते हैं काउंट, और जैसे हमने काउंट किया आप देख सकते हैं आपकी ऑर्डर आईडी आ चुकी है काउंट। और ये ऑर्डर आईडी आपको लेनी कहाँ से है, ये आपको रिटर्न वाली टेबल से लेनी है। तो रिटर्न वाली टेबल से आप ऑर्डर आईडी चुन लीजिए। यहाँ पर आपको रिटर्न वाली टेबल की ऑर्डर आईडी ही काउंट करनी थी। और जो मैक्सिमम प्रॉफिट अभी आपको दिख रहा है, तो इस तरीके से आप लोग का ये जो इमेज है ये तैयार हो गया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इमेजेस डालनी है। तो दोस्तों अब इमेजेस कैसे डालेंगे, बहुत सिंपल टेक्निक है। आप अपने कार्ड्स पर क्लिक करिए और कार्ड्स पर क्लिक करके आप लोगों को सिंपली यहाँ पर इसके फॉर्मेट विजुअल पर जाना है और यहाँ पर इमेजेस का ऑप्शन है। इमेजेस के ऑप्शन पे जाइए और सबसे पहले पहला इमेज ले लीजिए जो कि सेल्स का था। अब सेल्स इस तरह का इमेज डाला हुआ है तो आपको इस तरह का इमेज इसके अंदर डालना है। तो आप क्या करिए, सेल्स को ऑन करिए और ब्राउज करिए वो इमेज जो आप लोगों ने फोल्डर में रखी हुई है। आप देखिए मैंने आपको दिखाया था उस फोल्डर के अंदर हमने इमेजेस रखी हुई है। तो ये रही हमारी इमेज, इस इमेज को हमने लगा दिया है। ये लीजिए, अब ये इमेज का साइज थोड़ा ज़्यादा आ रहा है तो हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा कम कर देंगे। इसे हम लोग 70 px कर देंगे, जिससे कि ये जो इमेज है ये इसके अंदर फिट हो जाए। आप थोड़ा और बढ़ा सकते हैं, आप चाहें तो इसे 80 px कर दें, जिससे इसका साइज थोड़ा सा सही हो जाए और इमेज का साइज आपका बेटर लग रहा है। अब आप इसमें इसी तरीके से नेक्स्ट इमेज भी डालें। आप लोग को इमेज डाल दीजिए, यहाँ पर सेल्स का डाल दिया है। अब आप मैक्सिमम प्रॉफिट के लिए भी इमेज डालिए, ऑन करिए, इसे भी आप प्लेस कर दीजिए, इसका साइज भी आप छोटा कर दीजिए। लीजिए, आपने छोटा कर दिया। और आपको अगर लगता है ये साइज ज़्यादा स्मॉल हो चुका है तो आप इसे 100 कर दीजिए ताकि आपका साइज जो है आपकी इमेज का थोड़ा बड़ा हो जाए। और ये लीजिए, ऑर्डर्स जो है आपके इस तरह से बन गए। तो ये हो गया आपका साइज, जो परफेक्ट साइज है आप लोग इसमें रखिए, अपने हिसाब से इसका साइज इंक्रीज डिक्रीज आप कर सकते हैं। और ये आपका एक कार्ड जो है अवेलेबल हो गया आपके इस सेक्शन के लिए, ठीक है। अब इसमें अगर वैल्यूज की बात करें तो दोस्तों वैल्यूज अगर आपकी अप्रॉक्स नहीं आ रही है, एग्जैक्ट नहीं आ रही है, तो आप उसके लिए भी काम कर सकते हैं। यहाँ पर वैल्यूज के अंदर जाइए और आपको वैल्यूज को चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। जैसे आपका काउंट ऑफ ऑर्डर आईडी की बात करें तो उसके अंदर जो वैल्यूज आ रही है वो थोड़ी सी डेसिमल में आ रही हैं, तो आप इसे डेसिमल हटाना चाहें हटा सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग को यहाँ पर मैक्सिमम प्रॉफिट के अंदर कुछ ऐसा करना है चेंज कि भाई मैक्सिमम प्रॉफिट को किस तरह से यहाँ पर प्लेस करना है, कितनी दिखनी चाहिए डेसिमल वैल्यूज़, तो आपको वो दिखानी है तो आप दिखा सकते हैं। जैसे यहाँ पर मिलियंस में देखनी है तो मिलियंस में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको थाउजेंड्स में देखनी है थाउजेंड में देख सकते हैं, या नन करनी है तो नन भी देख सकते हैं।
ऑटो भी कर सकते हैं, यानी एग्जैक्ट देखनी है तो एग्जैक्ट में ऑप्शन है नन का, अगर आप ऑटो देखना चाहते हैं तो ऑटोमेटिक वो आपको थाउजेंड्स में दिखाएगा। तो आप इसे किसी भी मोड में चेंज कर सकते हैं। तो ये पोर्शन भी आपका तैयार हुआ। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, और नेक्स्ट सेक्शन में सबसे पहला जो चार्ट है वो आप लोगों का इस तरह से बना हुआ है। ये चार्ट है that is order priority wise profit. तो आप लोगों को क्या करना है, इसके लिए आप लोगों को ये वाला स्टॉक बार वाला चार्ट लेना है और यहां पर आप लोगों को ऑर्डर प्रायोरिटी के हिसाब से प्रॉफिट दिखाना है। तो ऑर्डर प्रायोरिटी के हिसाब से आपने प्रॉफिट दिखाया, ये लीजिए आपका ऑर्डर प्रायोरिटी वाइज प्रॉफिट जो है यहां पर मिल चुका है। तो कोई दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं, चलिए इसको फटाफट लगा देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है आप लोगों का पीएनएल स्टेटस वाइज सेल्स। तो आप पीएनएल स्टेटस वाइज सेल्स लगा दीजिए, आपको वो चाहिए तो आप यहाँ पे लगाइए, बहुत सिंपल टेक्निक है। साइज की बात करें तो साइज आप इसका कॉपी कर सकते हैं, आपने कॉपी कर लिया, कॉपी करके यहाँ पे प्लेस कर लिया और फिर उसके बाद पीएनएल के हिसाब से, पीएनएल स्टेटस के हिसाब से सेल्स दिखानी है तो आपको यहां से ये हटाना पड़ेगा और सेल्स दिखानी है तो सेल्स ले लीजिए यहां पर। और पीएनएल स्टेटस जो आप लोगों ने बनाया था एक कॉलम, तो पीएनएल स्टेटस का कॉलम ये रहा, आप लोगों ने दिखा दिया, देखिए। पर ये वाला चार्ट नहीं है, कोई बात नहीं, आप चार्ट को चेंज कर सकते हैं, दैट इज लाइन चार्ट. तो ये देखिए लाइन चार्ट बन चुका है। और अगर आप इसमें एरिया भी दिखाना चाहते हैं, जैसे फिल एरिया आप लोगों का है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे शेडेड एरिया को ऑन कर दीजिए, जिससे कि ये एरिया शेडेड होगा और आपको दिखाई देगा। तो देखिए शेडेड एरिया आपने कर दिया तो आप लोगों को अब पता चल रहा है कि एक्चुअली में आपका प्रॉफिट और लॉस किस लेवल पर जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्लेस कर सकते हैं। नेक्स्ट जो चार्ट है वो आप लोगों का कौन सा है, इसे आप इस तरीके से छोटा बड़ा करके अपना यहाँ पर जो है फिट कर सकते हैं। तो मैं अगला चार्ट आपको बनाना है प्रॉफिट परसेंटेज बाय कैटेगरी। तो यहाँ पर आप प्रॉफिट परसेंटेज बाय कैटेगरी बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर प्रॉफिट परसेंटेज ये रहा और वो कैटेगरी के हिसाब से देखनी है तो कैटेगरी के हिसाब से आपने देख ली, लेकिन इसको आपको ठीक करना पड़ेगा। ये वाला चार्ट आपका डोनट चार्ट है, तो इस तरीके से आपका दिख रहा है डोनट चार्ट। ये लीजिए मैंने इसे सेट कर दिया और अब इसे इस तरीके से अरेंज करिए कि दो चार्ट जो है आपके एक जगह पर फिट हो जाए और आपको देखने में भी सही लगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपने प्लेस कर लिया एक चार्ट का साइज और दूसरे चार्ट का साइज डिजाइड करके। तो यहां पर आपने आ, अगला चार्ट बनाना है। अगले चार्ट के अंदर आपको इंफॉर्मेशन क्या चाहिए, सब कैटेगरी के हिसाब से सेल्स चाहिए। तो सब कैटेगरी के हिसाब से सेल्स कैसे ला सकते हैं आप लोग, सिंपल तरीका, यहाँ पे जाएंगे और सब कैटेगरी आप लोगों के पास है, ये रही सब कैटेगरी, और उसके हिसाब से आपको सेल्स देखनी है तो सेल्स ये रहा, आपने लगा दिया। लेकिन अब आपका ये क्या है, ये है एक टेबल। आ, तो आ, स्टाइल प्रीसेट के अंदर जाइए, स्टाइल प्रीसेट के अंदर जाकर आप लोगों को यहां पर फ्लैशी रो का ऑप्शन मिल जाएगा। आप फ्लैशी रो ले लीजिए, जिससे आपका जो कार्ड है वो बहुत अच्छा लगेगा, लुक वाइज थोड़ा देखने में बेहतर लगेगा, ठीक है। आप इस तरीके से अरेंज कर सकते हैं और इसे कस्टमाइज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका नेक्स्ट। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट चार्ट की। तो नेक्स्ट चार्ट है रीजन वाइज डिलीवरी डे, तो ये आपको बनाना है। तो यहाँ पर आपको फनल चार्ट लेना होगा, खाली जगह पर फनल चार्ट सबसे पहले। तो यहाँ पर आपने फनल चार्ट ले लिया है, उसके बाद इसमें आप डाल दीजिए रीजन वाइज डिलीवरी डे। तो रीजन के हिसाब से डिलीवरी डे डालना है, बहुत ही सिंपल है। रीजन ले लीजिए और डिलीवरी डे ले लीजिए। डिलीवरी डे हमने बनाया था एक कॉलम, तो डिलीवरी डे हमारा कैलकुलेटेड कॉलम था। यहां पर आपको दिख तो रहा है, लेकिन बहुत दिक्कत वाली बात क्या हो रही है कि यहां पर बहुत सारे आपको आ, दिखाई दे रहे हैं डेटा, लेकिन आपको क्या करना है, बेसिकली ये डेटा आप लोगों को सिंपली सिर्फ 10 डेटाज को दिखाना है। यहाँ देखिए आपको सारा नहीं दिखाना, सिर्फ टॉप 10 दिखाना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे रीजन का फिल्टर है, इस पे जाएंगे, बेसिक फिल्टरिंग पे जाएंगे, टॉप एन करेंगे और यहाँ पे टॉप 10 कर देंगे सिंपल। इससे सारा डेटा शो नहीं होगा। और यहाँ पे बाय वैल्यू के अंदर वापस से डिलीवरी डे को डाल दीजिए और डिलीवरी डेट डालने के बाद अप्लाई फिल्टर कीजिए और अब देखिए आपके पास ये जो डेटा है इस तरीके से शो हो गया। और उसके बाद आपको इसमें से कुछ भी आ, लेबल्स हटाने हैं तो लेबल्स भी हटा सकते हैं। आपको कैटेगरी लेबल्स हटाने, कैटेगरी लेबल्स हटा सकते हैं, ये हटाना है तो कॉन्ट्र कन्वर्जन रेट जो ऊपर दिख रहा था वो आपने हटा दिया ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। 100% और 40% ये बता रहा है कि एक्चुअली कितना परसेंट हंड्रेड है, कितना परसेंट फोर्टी है। अगर वो नहीं देखना तो आप उसे हटा सकते हैं, मैंने हटा दिया है। और ये जो है आप लोगों का पहला चार्ट क्रिएट हो गया, यानी पहला स्क्रीन आप लोगों का बन चुका है। अब बात करते हैं हमारी दूसरे स्क्रीन की। दूसरा स्क्रीन हमारा कैसे बनेगा, सिंपल आते हैं दूसरा सीन वही हम लोगों को करना है। फिर से हमें बैकग्राउंड लेना होगा, कैनवस बैकग्राउंड पे जाएंगे और यहाँ से ब्राउज करेंगे। लुक वाइज आपको चार्ट बनाना है तो भाई आप लोगों को थोड़ा सा तो दिमाग लगाना पड़ेगा और आपको सेटिंग करनी पड़ेगी। तो ये हो गया आपका चार्ट। और अब वो बैकग्राउंड फिर से आगे नहीं आ रहा तो आप फिर फॉर्मेट पे जाइए और ये फ्रंट कर दीजिए, ब्रिंग फ्रंट। उसके बाद आप यहाँ रख दीजिए इसके ऊपर और ये लीजिए आपका ये जो है चैट सेट हो गया। तो इस तरीके से आपने प्लेस कर दिया। अब बात करते हैं यहाँ पर मैप का। तो मैप आपको बनाना है, यहाँ पे आप मैप ले लीजिए और मैप लेने के बाद मैप में क्या इंफॉर्मेशन आपको दिखानी है, चलिए मैप में से स्टेट वाइज रिटर्न दिखाना है। तो सिंपल आपको मैप में स्टेट वाइज रिटर्न दिखाना है। तो यहाँ पर आपको स्टेट लेना होगा और रिटर्न वाला जो डेटा है वो दूसरी शीट पर है, उस पर क्लिक कर दीजिए। ये रिटर्न वाला डेटा आपको दिख रहा है। लेकिन अब ये डेटा बहुत ज्यादा एरियाज को कवर अप कर रहा है, तो आपको ज्यादा एरियाज देखने के लिए यहां पर मैप में कैटेगरी लेबल्स का ऑप्शन ऑन कर देना है, जिससे कि ये एरिया काफी अच्छे तरीके से दिखाई दे। और आपको इससे थोड़ा सा जूम कर दीजिए जिससे कि आपको ये प्रॉपर तरीके से शो हो। और ऊपर जो स्टेटस आपको दिख रहा है येस और नो का, वो स्टेटस आप चाहें तो आप हटा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हटा सकते हैं, लेजेंड्स दिखाने हैं नहीं दिखाने, वो देखिए। इस तरीके से आपने क्या किया, अपने मैप के ऊपर जो है लेजेंड्स ऑफ कर दिए। लेजेंड्स ऑफ करने से आपको ऊपर लेजेंड्स नहीं दिख रहे। अब आपको प्रॉपर तरीके से आपका पूरा मैप जो है शो हो रहा है, जैसे आपको इसमें दिखाई दे रहा था। तो सेल के हिसाब से रिटर्न आप लोगों को दिख रही है, सेल्स एंड रिटर्न, ओके। और इस तरीके से आपका जो विजुअल है वो तैयार हुआ है और आपको सेल्स रिटर्न दोनों ही दिख रही हैं। आई थिंक आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ चुकी होंगी और आपको समझ में आ चुका होगा कि कैसे आप लोग किसी भी Dashboard को प्रिपेयर करते हो। और आप इसे किसी और तरीके से बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आप लोगों ने Dashboard बनाया है तो जिसका Dashboard सबसे बेस्ट लगेगा उसे मैं अपने स्टेटस के ऊपर, अपने कम्युनिटी पोस्ट पर अपलोड करूंगा। तो आई थिंक अब आपको यह समझ में आ चुका होगा कि आप लोगों को Dashboard कैसे बनाना है। अगर आपका Dashboard क्रिएटिव है और आपका Dashboard अमेजिंग है, मुझे लगा, तो भाई मैं आपके Dashboard को पब्लिश करूंगा आपके नाम के साथ कम्युनिटी पोस्ट पर। तो आप लोग फटाफट से Dashboard बनाइए और आप मेरे से कितना अच्छा Dashboard बनाते हैं ये मेरे को देखना है। अगर आप लोगों के पास है कोई टैलेंट, कोई क्रिएटिविटी, तो प्लीज उसे शो करिए। ये सारी फाइल आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आप इसे पूरा करके मुझे दीजिए। Thank you so much for watching this video. Have a wonderful day दोस्तों। Happy learning, bye.